अगर आपको Bollywood की अंदादुन टाइप की मुवीज पसन है तो ये मुवी भी आपको पसन आएगी अंदादुन एक नए से कैटिगरी में थी जो थी डार्क क्राइम थिलर इस टाइप की मुवीज में कैरेक्टर्स बहुत ही डार्क होते हैं जब इनके साथ कुछ गलत होता है तो आप justify कर ले दे कि ऐसा होना ही चाहिए था आज के हमारी Korean movie Beast That Link to the Straw और इसका और एक नाम है जो है Beast Clawing at the Straws ये 2020 की Crime Thriller Mystery Movie है direction of writing अंदादून की तरह ही लगती है और अगर आपको पसन आए होगी तो ये भी ज़रूर पसन आएगी movie के last में एक अच्छा सा message भी है तो वो भी हम देखेंगे तो चलिए शुरू करते है movie start होती है और हमारा एक character जिसका नाम होता है जंग ये हमें दिखता है ये एक locker के shop में काम करता है अब देर हो चुकी है और ये shop अब burn करने वाला है तब उससे दिखता है कि एक आदमी उसका बैग लेने के लिए आया ही नहीं ये जब इस बैग को open करता है तो यहाँ बहुत सारे पैसे होते है यहाँ काम करने वाला और एक लड़का होता है जिससे वो बहाना कहे कर ये back storage में रख देता है सही से चुपा कर अपने घर आ जाता है इसके घर पर इसकी मदर और वाइफ होती है इसके बेटी higher education के लिए एक अच्छे सी university में चली गई होती है जब एक घर आता है तो देखता है कि वाइफ इसके मदर की toilet साफ कर रही होती है इसके मदर बहुती स्टिक टाइप का character है यह बहुती बुड़ी है पर अभी भी इससे सब को समझ में आता है तो उसके इशारे पर सब को नचाती है जब जंग घर पर आता है तो जंग को कहती है तुम्हें वह जौब छोड़ देना चाहिए इनके पहले दुकान हुआ करते थी पर दुकान पर अब कोई भी नजर नहीं रखता मदर कहती है कि फादर ने कितने efforts लिये थे सब customers पाने के लिए अब तुम्हें दुकान चलानी चाहिए जब यंग वाइफ के पास रता है वाइफ कैते है कि हमारी बेटी अब एक साला का ग्याप लेने वाली है उसके एझुकेशन की फीड उसके पास नहीं है और ये भी इसे प्रोवाइट नहीं कर सकते है। इसलए एक साला वह काम करीगी और इसके बाद फिर से एझुकेशन करेगी यंग की वाइफ इम्हें भ बहुत सारे पैसे लिये थे और वो पे नहीं कर पा रहा जो सब पैसे इसने लिये थे तो उसकी girlfriend इसे चुरा कर ले गई है इसके girlfriend का नाम यूनी होता है यहाँ एक बड़ा खतरना गुंडा होता है और उसका right hand भी उसके साथ बैठा हुआ होता है यह गुंडा तेयं को कहता है कि तुम्हें जल से जल मुझे पै करना है अगर तुम पै नहीं करोगे तो मेरे आदमी को human intestine खाना बहुत पसंद है अपने boss को समझाने की कोशिश करता है कि यूनी उसे भी दगा देकर भाग गई है पर उसका boss समझने वाला नहीं उसे जल से जल उसके पैसे चाहिए मूवी और SOL चाहिए में एक दिन जीनते आता है इसको कोई भी लड़की पसंद नहीं आ रही हो थी मिरान जब इसके पास जाती है तो इसे बहुत M लिया था परजी öz की चक्कर में यह सब पैसे उन्होंने इन स्केम पर लगा दी है इसके बाद इसका थी मीरान को ही . इसके बाद हमाद फिर से यह एरपोर्ट कर अचल होता है तय कल आये होता है और यह해ी कल आ director इसके कजन को पता चल जाता है कि तेयंग को अब कुछ काम होगा इसी वज़े से यह आया हुआ है एक खाना वगिरा खते इधर उदर की बाते करते हैं फिर तेयंग असली बात करने के लिए स्टार्ट कर देता है यह कहता है जिसने बड़ा सा स्कैम किया था वह अपने साथ पर बहले इनने बहुत सारी चीज़े की है तो इस बार भी तेयंग इसे मना ही लेता है नेकसिन में जंग अपने जॉब पर तीन मिनिट के लिए लेट हो जाता है इसका बहुत इखटिया है और इसे बहुत डाटता है जंग अपने साथ काम करने वाले एक आदमी को कहता है कि क तुम्हें वो जॉब करने कोई जरूरत है मिरान जब उठती है तब उसके पीट पर बहुत सारे मार खाने के मांक्स होते है जिन्ते उसे पूछता है क्या तुम्हारे हस्बन ने ये किया है तुम्हें उसे छोड़ देना चाहिए मिरान केती को इस रिलेशन्शिप में स्ट होजाता है जंग की नग कि मदर को लेकर सीडियो से जा रही थी मкольको लगा ते कि अपने फ्रेंड को लेने के लिए एरपोर्ट पर आया हुआ है वह Vielen यृट करता है और उसके उसका गाड़े के पास एक डिरीट वा जाता आ वो टेंग के फ्रेंड का नाम लेता है और कहता है कि उसने एक बड़ा सा स्कैम किया था इसी वज़े से वो उसे ढून रहा है टेंग को बूच रहा होता है क्या हो उससे जानता है टेंग कहता है कि नहीं ऐसे किसी भी नाम के आदमी को में नहीं जानता पर इस डिरेक्ट्टू के पास, जब fry tua स्कुल में थे, इस class के सब रेकॉर्ड्स होते हैं जबर्दस्ति ये डिरीकु तेंग को खाना खाने के लिए लेकर आता है तेंग को उसके friend के फोटो दिखाता है और तेंग भी आप मान लेता है कि उससे पहचानता है यह डिरेक्टू कहता है कि मैंने उसके सब कॉल रेकॉर्ड्स विगरा भी निकाले थे पर उसमें तुम्हारा नमबर नहीं है वो एक डबी फोन यूज़ कर रहा होगा यानि कि पुरा शक तेयंग पर ही उसका है तेंग ने अपने फ्रेंड के साथ बात करने के सब कॉल रेकॉर्ड्स मिटा दिये हो दे तेंग भी confidently कहता है कि देख लो कोई भी रेकॉर्ड नहीं है इसके बाद डिरेक्टू कॉल आ जाता है और वहां से चला जाता है बहुत ही expensive जगा तेंग को उसने लाय होता है और तेंग को इस सब बिल पे करना पड़ता है हमें फिर से जंग दिखता है वाइफ ऑस्पिटल में इसी वज़े से आज काम को लेट हो चुका है अपने बॉस को जब वो कॉल करता है तो उसका बॉस कहता है या अब तुम्हें आने की कोई भी ज़रूत नहीं है उसे वो fire कर देता है मेकसिन में मिरान दिखती है उसके husband की health policy वो देख रही होती है तो उसका husband accident से मर जाता है तो उसे half million dollar मिलने वाले होते हैं इसके बारे में अब वो जिनते से बात करती है जिनते से मिलकर वो अपने husband को मारने का plan बनाती है मिरान कहती है कि रात में मेरा husband बहुती drink करता है और दो-तिन बजे पार से बहार आता है जब मिरान का husband बहार आएगा तब जिनते उसे गाड़ी से उड़ाने वाला होता है जिनते भी इसके लिए मान जाता है और एक आत्मी को उड़ा देता है वो आगे जाता है और मिरान को call करता है कि सब कुछ ठीक रहा है अब वो एक mountain बन जा रहा होता है मिरान कहती है कि तुम वहाँ क्यों जा रहे हो जिनते कहता है कि वहाँ एक complication हो गया था उसके body में वही नहीं रख सकता था अब नेक सिन में हमें टेयंग दिखता है टेयंग के कजण के पास gangster आया हुआ होता है अपने friend को एटने वाला था सब पैसे उसे लेने वाला था यह सब gangster को पता जल चुका है टेयंग से भी यह सब plan बूलवा लेता है अब इसे भी इन पैसों में से कट चाहिए गैंक्स्टर जाने के बाद तेयंग का कजन बहुत ही वरी करने लग जाता है तेयंग कहता है वरी मत करो जो भी सब चीजे होती है इसके पीजे कुछ रीजन होता है तेयंग फिर उसे एक स्टोरी सुनाता है कहता है कि तुम्हें पता है क्यों मैं सिगरेट पीता हूं इस सिगरेट का नाम Lucky Strike होता है यह यह दा है कि मेरे फ्रेंड के साथ एक लांग ट्रिप के लिए मैं जा रहा था हम रोड पर पेट्रोल भरने के लिए रुके थे मुझे सिगरेट बाए करने के लिए गया और एक मिलती है वो कहती है उनका प्लैन अब अंसक्सेस्फुल हो चुका है उसे फिर से जॉब करना पड़ेगा वो जिन्ते को कह रहे हुथी है कि वो जायना चला जाए वहां सेफ रहेगा जिन्ते ने उस आदमी को मारा तो मंटर करने के पाद उसे बहुत ही पुरा लग रहा है नि यंग उसे नहीं जानता यह यह कह कर वहां से जा रहा होता है तहीं वहां उसका बॉस भी आ जलेता है तब करता रहता है जब पुलिस यहां से बात करता है उस्चै तुम मुझे तंग करते थैंपर फिर इमें सब सहन कर लेता तुम अब मेरे पौस नहीं हो तुम्हारे साथ में बहुत गलत चीज़ें कर सकता हो यूसे दमकी देकर वहाँ से चला जाता है बहुत भी से डर जाता है इसके बाद नेकसिन में हमें बार में एक आदमी तमाशा ख जली जाती है मिरान को भी अपने पास व बिठाती है मिरान के इंजुरिस देखकर, आप कोई भी तरीक एका प्रॉलम आया तो मैं तुम्हारे लिए हूं तुम स्वारी को को आता हैNew的 डिस्टर्ब हो चुका एं इस्वास है इसे लिए ये बहुत सिर्फ पुलिस के पास जाने वाला हूं सब को जोने बता दूंगा मिरान का नाम नहीं लेने वाला होता तुमने घाड़ा है उसकी जाकर हम शांदी कर आदे तुम्हें जरा अच्छा लागेगा यह फिर माउंटन में पहुचते और वहाँ सब को सेरे में निविग्रा करते है जीनते पर यूनी को कॉल लगा थी है यूनी को उसके हजबन का ढ़ोंड का इंशॉरंस था इसके बारे में जो सब सीचुशन होई थी इन सब के बारे में बता देती है। यम्भी केती है को मैं बने कोई भी जरूत नहीं है मैं सब कुछ ठीक कर दूँगी और जो Sipsmas said कर देती है इसके बाद उसेー युप इसे कोछन प्रिनग मिसटा कर आने बहुते है कि उसके मार देना चाहिक इसके लिए यूनी उसे help परने वाली है, उसे एक poison देती है, जिससे मिरान का पदी स्लोली स्लोली मर जाएगा, यह उसे सब कुछ बताती है, कि पुलिस के पास उसे किस तरह के नाटक वेगरा करने है, मिरान सस्पूस में उसके पदी को मार डालती है, और सब नाटक वेगरा क करती है, अब इसको insurance के सब पैसे मिल जाते है, इसके बाद यूनी के पास उसे thank you कहने के लिए आती है, उसे आदे पैसे भी वो दे रहे होती है, पर यूनी कहती है, कि मैं पैसो के लिए मैंने इस सब नहीं किया, वो मिरान को एक नई country में जाकर नई life स्टार्ट करने में help क करने वाली होती है, यूनी मिरान को हैती है, कि अब नई life तुम स्टार्ट करो, जिस आदमी को जिनते ने मारा था, वो एक रेपीस था, उसके साथ यह होना ही चाहिए था, जब यह दोने celebrate करते हैं, तो मिरान के शैंपियान में उसने बेहोशी की दवा मिला दी होती है, रा तैंग जब घर पर आता है, तो वहाँ यूनी आई होई होती है, तैंग उस पर बहुत ही नाराज होता है, क्योंकि उसे कुछ भी ना बताते हुए, वो जली गई थी, इसके बाद ये दोनों इंटिमेट हो जाते है, और यूनी कहती है, कि मुझे एक पासपोर्ट चाहिए, तैंग एरपोर्ट पर ही काम करता है, तो अपरूब कर सकता है, इसी वज़े से वो तैंग के पास आये हुए होती है, तैंग फिर से इस पर चिट जाता है, वो कहता है, तुम्हारा काम है, इसलिए तुम आई हो, तुम मेरे नहीं आई, यूनी से समझाती है, कि ऐसा कुछ नहीं है, वो सच्विश में उससे प्यार करती है, यहाँ डोर पर नौक आती है, और डियंग इसे देखकर डर जाता है, यूनी को देखता है, तब इस पर लाइन मारने लग जाता है, यह सब अब डिनर कर रहे होते हैं, यूनी ने उसके बाड़ी पर शार का टैटू बनव यह डिरेगट्व टेयंग को कहता है, टेयंग को बदा ज़ल जाता है, जल्दी से चाकर में लेकर आता हूं, यह कहता है कि उनी वापस आ चुकिया है, वो अलग कंटर में जा रही है, तो इसके पास बहुत सारी पैसे होंगे, यूनी इससे पैसे लेने के लिए आता है, पन में उसने उसे मार डाला मुवी में आगे हमें पता चलता है कि जो डिरेक्ट्व था यह नहीं एक गुंडा था जो भूंग कर रहा था कि वो डिरेक्ट्व है यह भी पैसों की पीछे ही था यूनी देयंग को उसे हेल्प करने के लिए बौडी का सब कुछ ठिकाना वगराव जब यूनी साफ सवाई करती है तब तेयंग एक पैन लेता है और यूनी की सर पर मार कर उसे बहुश कर देता है नीचे पार्किंग में जाता है और इसके गाड़ी में सब पैसे उसे मिल जाते है जब यूनी उठती है तब तेयंग ने जिस गैंस्टर से पैसे लिये थे व फिर लॉकरूम में आ जाता है यही वह पैसे है जो जंग को मिले है 59 पैसे हाड़ा कर थोड़ी वहां से जाने माला होता है तभी इसके सिग्रेट खतं हो जाते सिग्रेट लेने की लिए जब वह भाहरातार तो गैंग्स्टर उसे स्पॉट कर लेता है ये गैंस्टर तेयंग की पीजे बीजे भागता है तेयंग रोड पर आ जाता है और एक गाड़े की नीचे आकर वो मर जाता है जैसा मुवी में हमने देखा है कि टेयंग बिलीव करता था इस सिगरेट की वज़े से उसे लाइफ मिली है पर उसी बास उसे कहता है तुम्हारी सैलरी लिए बिना ही तुम चले गएं बहुत सारे लोग सैलरी के लिए बाद में परिशान करते हैं इसे वज़े से उसका बॉस उसे बुला लेता है जंग उसके बॉस के पास पहुचता है तब हमें दिखता है कि वहां गैंस्टर और युनी है यह तोनों पैसो को ढूण रहे है इनोंने figure out कर लिया है कि यह पैसे जंग के पास ही है जब यह जंग को back के बारे में पुछते है तो जंग कहता है कि वो back मेरी wife ने मुझे दी थी जंग वहाँ uncomfortable हो जाता है और वहाँ से निकल जाता है गर आने के बाद सब पैसे वो जेक करने लग जाता है तो भी गैंग्सटर और यूणी वहाँ पूढ जाते है यूणी और गैंग्सटर ऐसा धोंग कर रहे होते है कि पुलिस डिरिक्टिउज है तक पैसे वो ले लेते है आवाजें आ रही होती है तब जंग की मदर वहाती है जंग उन्हें इंट्रडूस कराता है पर मदर कहती है ये डिरिट कुस थोड़ी ना है इनके हाथ पर टैटूस लग रहा है इस तरह के टैटूस अलाउन नहीं है यूनी मदर को मारने लग जाती है और बेहोश कर देती है ये गैंग्स्टर भी जंग को बेहोश कर देता है गैंग्स्टर का जब धैन नहीं होता तो यूनी गैंग्स्टर को ही मार देती है इसके बाद पैसे लेकर वहाँ से भाग जाती है पूरे घर को उसने आग लगा दी होती है गैंस्टर का राइट हैंड जब ये सब देखता है तो इसे बहुत कुस्सा आता है यूनी एरपोर्ट पर आती है और ये सब पेसो लॉकर में रख देती है ये गैंस्टर का राइट हैंड यूनी को स्पॉट कर लेता है ये जाता है और बेरन में से इसका मर्डर कर देता है यूँ ही समझती थी कि वो एक सार्ख है सब को मार कर बच कर वहां से निकल सकती है पर अब उसका ही शिकार हो चुका है फिर से हम अपने आपको क्या समझते है और क्या होता है इस पर और एक कॉमेंट ही मुवी करती है इसक अगर मुवी में देखे तो बहुत सारे कारेक्टर्स मर चुके हैं यह उसे समझाती है कि तुम्हारे फादर जब वार से वापस आये थे तो हमारे पास कुछ भी नहीं था और तुम्हारे फादर महनत ही थे उन्हें ने शौप खड़ी कि और इसके वाद अच्छे से बिजने बढ़ा है सब ने लाइफ में शौट कर लेने का ट्राइक किया और सब लोग फस गये मुवी में सबसे हेल्प लेस क्यारेक्टर मीरान का ही था उसका पती उसे मारता था पर रिवेंच लेनी के लिए उसने अपने पती को भी मार डाला जिनते पुलिस को कुछ भी बताये न लोकर खुल जाता है अंदर जब वो देखती है तो यूनी ने जो सब पेसे छुपाए थे यह सब उसे मिल जाते हैं यह लेकर तुरंद वार